हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल Defence Tutor में। आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे Indian Coast Guard Navik GD के बच्चों के लिए maths के एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को। और आज का हमारा टॉपिक होगा, चैप्टर होगा बाइनोमियल्स थ्योरम। यह बाइनोमियल्स थ्योरम का लेक्चर वन है। इससे पहले हमने और भी बहुत सारे डिफरेंट चैप्टर्स पे रिलेटेड क्वेश्चंस को करवाए हैं, जिन्होंने भी अभी तक उसे नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट से जाकर देख सकते हैं। बच्चे आपको बता दें कि जो भी हम आपको क्वेश्चंस करवाते हैं यहाँ पे, जिन भी चैप्टर्स के पहले क्वेश्चंस दिया है हमने और इस चैप्टर में भी आपको क्वेश्चंस करवाएंगे, तो उन सभी क्वेश्चंस से हम आपको कंसेप्ट सिखाना चाहते हैं, ताकि अगर उस कंसेप्ट को सीख लीजिएगा, उस क्वेश्चंस को बनाने के तरीका को सीख लीजिएगा, तो आपको यह एग्जामिनेशन में हेल्प करेगा। अगर उस कंसेप्ट से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चंस बनते हैं तो आप उसको आसानी से बना पाइएगा। तो सिंपल एक एक क्वेश्चंस के कंसेप्ट को सीखिएगा, ताकि क्या हो, हर एक कंसेप्ट को आपको नॉलेज हो तो आपको क्वेश्चंस बनाने में आसानी होगा। हम मेरे द्वारा कोशिश होती है कि लगभग सारे कंसेप्ट को आपको क्वेश्चंस को क्लियर करवा दिया जाए, जितने कंसेप्ट लगभग हो सकते हैं उन सभी को क्लियर करवा दिया जाए, ताकि उस रिलेटेड कंसेप्ट से जो भी क्वेश्चंस बने तो आप उसे आसानी से टैकल कर सके। तो चलिए बच्चे स्टार्ट करते हैं वीडियो को। आपको बता दें इससे पहले कि यह maths के एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस Stage-1 के Section-II में पूछे जाते हैं। और बच्चे आपसे रिक्वेस्ट है कि जो भी हमारे नए और पुराने बच्चे हैं तो प्लीज़ वीडियो सीरीज आपको अच्छा लग रहा है, वीडियो से कुछ भी नॉलेज गेन हो रहा है, यहाँ से आपको सीखने के लिए मिल रहा है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में भी वीडियो को शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। पहला क्वेश्चन है आपका, यहाँ पे हिंदी इंग्लिश दोनों में क्वेश्चन देंगे ताकि किन्हीं भी बच्चों को प्रॉब्लम ना हो। पहला है क्वेश्चन आपका, if n is positive integer, यदि एन एक धनात्मक पूर्णांक है, ठीक है, then the number of terms in the expansion of x plus a to the power n, तो आपके x plus a to the power n में कितने पद होंगे, यानी कितने ऐसे टर्म्स होंगे, ठीक है। तो चलिए आपको एक याद कर लीजिए, ये क्वेश्चन एक टाइप का नोट बना के भी हम यहाँ पे आपको दिखा सकते हैं कि आप इसको याद कीजिएगा कैसे, कि अगर किसी भी टर्म्स में एक्सपेंशन में x to the power a के एक्सपेंशन में पावर n हो तो उसके number of terms, number of terms यानी x plus a to the power n के एक्सपेंशन में नंबर ऑफ टर्म्स कितने होते हैं, एन प्लस वन होते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, option number two, n plus one terms. जैसे एग्जांपल आपको दे दे कि आपको क्वेश्चन एग्जाम में पूछ दिया जाए कि x plus eight to the power nine में आपके नंबर ऑफ टर्म्स कितने होंगे, तो आप क्या कीजिएगा, एन के जगह पे नाइन है तो नाइन प्लस वन यानी कितने, टेन टर्म, टेन टर्म, यानी आंसर क्या होगा इसका, टेन टर्म, यानी total x to the x plus eight to the power n के एक्सपेंशन में आपके कितने टर्म्स होंगे, टोटल आपके एट टर्म्स होंगे, सॉरी टेन टर्म्स होंगे, कितने, टेन टर्म्स, यानी यहाँ पे जो भी होंगे उसमें एक वन ऐड कर देंगे तो कितने हो जाएंगे, टेन टर्म्स। तो इस तरीके से इन सभी क्वेश्चंस को बनाते हैं। नंबर ऑफ टर्म्स पूछे तो आप एन में क्या कर दीजिए, वन का एडिशन कर दीजिए। हमारे जितने भी क्वेश्चंस होते हैं बच्चे, हम एक साथ स्टार्ट करते हैं लेक्चर्स को, तो कोशिश करते हैं कि थोड़ा बेसिक लेवल से क्वेश्चंस को लिया जाए, थोड़ा नीचे लेवल से क्वेश्चंस को लिया जाए, ताकि जिन बच्चों को कंसेप्ट अगर चैप्टर्स का थोड़ा सा भी नॉलेज नहीं हो, भूल गए होंगे, तो उन्हें भी क्या हो, समझ में आते रहे, ठीक है।
देखिए यहाँ पे क्या है, the fourth term in the expansion of root x plus one upon x to the power twelve. देखिए root x plus one upon x to the power twelve, इसके एक्सपेंशन में आपको फोर्थवा टर्म निकालना है। तो चलिए इससे रिलेटेड एक आपको नोट लिखवाते हैं, इससे रिलेटेड एक आपको नोट लिखवाते हैं कि किसी भी term x plus a to the power n के टर्म में कोई भी एक्सपेंशन हो, अगर x plus a to the power n का कोई एक्सपेंशन हो तो इसमें आपके कोई अगर आर्थ टर्म पूछे, कितने कोई भी पर आपके आर्थ टर्म, आर्थ टर्म पूछे या फिर r plus r plus one th one th term पूछे तो आप क्या कैसे इसको फाइंड कीजिएगा। तो याद रखिए T T R plus one. और देखिए एक बात आपको हमेशा सिखाएंगे कि जब भी आपको कोई टर्म निकालना रहे तो आप हमेशा आर प्लस वन टर्म के रूप में उसे माने, ताकि क्या हो आपको बनाने में आसानी हो। जैसे देखिए यहाँ पे हम अगर T R plus one x plus a to the power n के एक्सपेंशन में T R plus one n कैसे निकालते हैं, T R plus one th term कैसे निकालते हैं, तो देखिए कैसे निकालते हैं। सबसे पहले तो एन लिखेंगे, सी लिखेंगे और नीचे इस आर को लिखेंगे, एन सी आर, ठीक है। क्या लिखेंगे, एन सी आर लिखेंगे। फिर क्या लिखेंगे, इस एक्स को एक्स टू द पावर क्या लिखेंगे, एन माइनस आर, फिर ए को लिखेंगे और ए पे क्या करेंगे, आर का पावर देंगे। तो किसी भी x plus a to the power n के एक्सपेंशन में T R plus one term को निकालने का तरीका होता है N C R x to the power n minus r into a to the power r, ठीक है। तो इस कंसेप्ट को, इस, इस नोट को आप याद रखिए और इसी नोट पे इस रिलेटेड क्वेश्चंस को बनाएंगे। तो चलिए बनाने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये क्वेश्चंस को हम कैसे बनाएंगे, ठीक है। चलिए क्या कहा जा रहा है, फोर्थ टर्म पूछा जा रहा है, तो हम फोर्थ टर्म को थ्री प्लस वन टर्म मान सकते हैं, क्यों नहीं मान सकते, थ्री प्लस वन एक फोर ही तो होता है ना, तो थ्री प्लस वन टर्म हमने इसको माना। तो हमारा क्वेश्चन है T three plus one term, तो इसको कैसे लिखेंगे, एन सी आर। देखिए हम लिखते थे आपको टी आर प्लस वन को कैसे लिखते थे, N C R x to the power r minus, sorry r minus, एक सेकेंड बच्चे, x to the power n minus r into a to the power r, किसको, x plus a to the power n के एक्सपेंशन में। तो यहाँ एन क्या है, ट्वेल्व है, तो यहाँ लिखेंगे ट्वेल्व सी आर का वैल्यू क्या है, यहाँ तीन है, यहाँ तो आर था, यहाँ लेकिन यहाँ पे तीन है, twelve C R x to the power, x to the power यहाँ क्या है, रूट एक्स है, तो root x to the power twelve minus three, one upon x to the power क्या है, ट्वेल्व है ऊपर, तो यहाँ पे लिखते थे थ्री है, तो यहाँ क्या थ्री लिखते थे। जैसे देखिए यहाँ आर था तो यहाँ पे हम आपका आर लिख देते थे, ठीक है। तो चलिए इसको मिटा देते हैं, समझ समझाने के लिए हमने आपको ये दिया था। तो फिर क्या करेंगे, एक सेकेंड बच्चे, फिर क्या करेंगे, इसको टी थ्री प्लस वन को टी फोर हम लिख सकते हैं, क्यों नहीं लिख सकते हैं, थ्री प्लस वन फोर ही होता है ना। तो ट्वेल्व सी थ्री क्या होगा, ट्वेल्व सी थ्री, तो ट्वेल्व सी थ्री का वैल्यू कैसे निकलता है, ट्वेल्व सी थ्री का वैल्यू निकलेगा ट्वेल्व फैक्टोरियल अपॉन ट्वेल्व में से थ्री गया तो कितना होता है, nine ten eleven twelve, nine factorial into three factorial, और इसका वैल्यू क्या होगा, x to the power रूट एक्स है, ट्वेल्व में से थ्री गया तो nine, one upon x to the power क्या हो गया आपका थ्री हो गया, ठीक है। तो इसको लिख सकते हैं nine into ten into eleven, sorry nine into ten नहीं, nine into eleven into ten into क्या लिख सकते हैं नाइन फैक्टोरियल। ट्वेल्व को लिख सकते हैं इस तरह तोड़ के, ये नाइन फैक्टोरियल और ये थ्री इंटू टू लिख सकते हैं इस तरह। नाइन फैक्टोरियल से नाइन फैक्टोरियल कर जाएगा और थ्री क्या है, थ्री से कितना टाइम्स कटेगा बच्चे, थ्री टू जा सिक्स होता है तो सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो ये कितना हो गया बच्चे इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, तो ये हो गया ट्वेंटी टू जीरो यानी टू टू जीरो। तो इसको यहाँ पे इसी तरह उतार देते हैं। यहाँ पे देखिए एक्स टू द पावर, इसको हम नाइन बाई टू लिख सकते हैं और ये हो गया माइनस थ्री। देखिए ये one upon x to the power three को हम x to the power minus three लिख सकते हैं ना, तो वही हमने यहाँ पे किया है माइनस थ्री से यहाँ पे सीधे पहले ही एक ही लाइन में हमने माइनस कर दिया है। तो इस तरीके से क्या होता है बच्चे, आप जितना स्टेप कम लिखिएगा तो समय आपका बचेगा। तो टी फोर्थ टर्म क्या हो जाएगा टू टू जीरो और ये हो गया थ्री टू जा सिक्स और नाइन में से सिक्स गया तो कितना होगा, नाइन में से सिक्स गया तो थ्री, कितना नाइन में से सिक्स गया तो थ्री, तो x to the power three by two. तो टी फोर्थ टर्म क्या हो गया हमारा two twenty x to the power three by two, ठीक है, two twenty x to the power three by two. तो वो टू ट्वेंटी आपका गाड़ी वाला नहीं, पल्सर टू ट्वेंटी वाला नहीं है, ये टू ट्वेंटी आपका नंबर है, ठीक है। तो two twenty x to the power three by two, तो क्या हो गया ऑप्शन नंबर टू। तो इस तरीके से क्वेश्चंस को बनाते हैं। तो आपकी एग्जामिनेशन में ये टी फोर्थ टर्म ना पूछ के ninth term, eighth term, fifteen term, twenty term कुछ भी पूछ देगा तो आप ऐसे ही बनाइएगा। इससे क्या होगा, समय बचेगा और जल्दी से बना पाइएगा आप। The term independent of x in the expansion of something दिया हुआ है, देखिए three x square upon two minus one upon three x to the power nine. इसके आपको बताना है कि ऐसा टर्म बताइए इसमें जो कि एक्स से इंडिपेंडेंट हो। एक्स से इंडिपेंडेंट कहने का मतलब x to the power zero हो, इंडिपेंडेंट कहने का मतलब x to the power zero हो, यानी अगर किसी x to the power zero होगा तो हमारा वैल्यू वन आ जाएगा। तो ये क्या होगा, टर्म हमारा एक्स से इंडिपेंडेंट होगा, यानी एक्स के पावर जीरो होना चाहिए। सिंपल ये समझिए, इंडिपेंडेंट टर्म कहने का मतलब x to the power zero होना चाहिए। तो हमें पता है x plus a to the power n, इसके एक्सपेंशन में T r plus one term कैसे निकालते थे, n C r x to the power क्या करते थे हम, x to the power n minus r a to the power r करते थे, ठीक है। तो हमको क्या कहा जा रहा है क्वेश्चंस में, जब भी ऐसा आप कर लीजिए, ठीक है, पहले वाले में भी हमने इसको यूज किया था और इस क्वेश्चंस में भी इंडिपेंडेंट टर्म वाले क्वेश्चंस में भी हम इसी को यूज करेंगे। देखिए कैसे यूज करते हैं आपको बता दें। तो हम क्या करेंगे, हमें कहा जा रहा है कि इंडिपेंडेंट टर्म एक्स से पूछा जा रहा है ना, तो x to the power zero होगा। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे x to the power n minus r है, तो इस पावर को क्या करेंगे, एन माइनस आर को जीरो के बराबर कर देंगे, तो यहाँ से हमारा एन इक्वल टू आर आ जाएगा। तो कहने का मतलब है हमारा जब आर का वैल्यू एन के बराबर हो जाएगा तो ये टर्म जो होगा हमारा इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स होगा, यानी इस टर्म में एक्स का वैल्यू क्या होगा, नहीं होगा, एक्स का वैल्यू जीरो होगा। तो देखिए एन के जगह पे आर यहाँ पे डाल देंगे तो यहाँ पे एन माइनस आर, तो आर के जगह पे एन डाल देंगे तो एन माइनस एन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो x to the power zero one हो जाएगा, तो n C r a to the power r, क्योंकि x x to the power zero one होता है, तो ये जीरो क्या हो गया आपका x to the power zero one हो गया, तो ये हमारा क्या हो गया, एक्स से इंडिपेंडेंट हो गया। अब देख रहे हैं इसमें एक्स वाला कोई वैल्यू नहीं मिल रहा है, हमें एक्स का वैल्यू दिख रहा है क्या, नहीं दिख रहा है। तो इस तरीके से क्या होता है, कोई भी वैल्यू आपका इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स होता है, ठीक है। तो कभी कभी आपको इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स ना देखे क्वेश्चंस में इंडिपेंडेंट ऑफ वाई जेड कुछ भी दे देगा, जैसा आपको क्वेश्चंस रहेगा उसके अनुसार। तो बस इसी तरीके को यहाँ पे अपनाएंगे। तो हम मानते हैं कि हमारा आर प्लस वन टर्म क्या है आपका, इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स है, ठीक है, इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स है, ठीक है। तो The term independent of x in, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, टी यहाँ पे आर प्लस वन है, क्या है r plus one equal to क्या करेंगे यहाँ पे थ्री नाइन सी आर, इस तरह लिखते थे, जो यहाँ पे ऊपर होता था उसी को लिखते थे nine C R three x square point two पे पावर क्या करते थे हम, पावर क्या करते थे बच्चे, पावर करते थे in nine minus are, okay. फिर क्या करते थे यहाँ पे, फिर करते थे हम बचे हुए वैल्यू को minus one upon three x, minus one upon three x, क्या minus one upon three x, three x क्या है नीचे है, और इस पे पावर क्या करते थे हम, बचा हुआ हमारा आर, ठीक है। चलिए इसको थोड़ा सा अरेंज कर ले, जो भी हमारा एक्स वाले वैल्यू है उनको एक साथ ला देते हैं, तो नाइन सी आर हो जाएगा, three upon two to the power क्या हो जाएगा नाइन माइनस आर हो जाएगा, और ये क्या होगा minus one upon three to the power r हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा आपका, ये एक्स स्क्वायर है तो ये एक्स, एक्स स्क्वायर को कैसे लिख सकते हैं हम, यहाँ से देख सकते हैं आप, एक्स स्क्वायर को एक सेकेंड मार्कर चेंज कर लेते हैं यहाँ से, तो एक्स स्क्वायर को हम लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर पे power nine minus r into क्या है x to the power minus r, ठीक है, एक्स टू द पावर क्या है minus r, okay, x to the power क्या है आपका माइनस आर है। चलिए फिर क्या करेंगे हम, इसको अब क्या करेंगे थोड़ा सा सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो ये तो हमारा मार्कर चेंज कर लेते हैं, ये तो हमारा वही रहेगा, ये तो नाइन सी आर रहेगा, three upon two to the power क्या हो गया nine minus r minus one upon three to the power r, ये तो वही रहेगा। इसे थोड़ा सा अरेंज कर लेते हैं, तो एक्स टू द पावर क्या होगा नाइन टू जा एटीन माइनस टू आर, और ये क्या होगा ऊपर माइनस आर है, तो ये क्या होगा x to the power eighteen minus three r. तो इसी आपको क्या करना है, टर्म को जीरो के बराबर कर देना है, तभी तुम्हारा इंडिपेंडेंट ऑफ आपका एक्स निकलेगा। तो eighteen minus three r equal to zero, तो थ्री आर इक्वल टू क्या हो गया एटीन, तो थ्री सिक्स है एटीन, तो आर का वैल्यू कितना आ गया सिक्स आ गया, क्या गया आर का वैल्यू सिक्स आ गया, ठीक है। तो हमारा जो सिक्स यानी आर का वैल्यू जब सिक्स आ गया तो हमने क्या माना था r plus one term independent होगा, तो क्या होगा सिक्स प्लस वन यानी सेवेंथवा टर्म, सेवेंथवा टर्म आपका इंडिपेंडेंट होगा, ठीक है, सेवेंथवा टर्म आपका इंडिपेंडेंट होगा। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चंस में सेवेंथ टर्म तो आपको नहीं दे रहा है, तो देखिए इस क्वेश्चंस को आपको थोड़ा सा सुधार दिया जाए, क्वेश्चंस में थोड़ा सा गलती है इसमें, इसमें क्या क्वेश्चंस में गलती है, सिंपली यही गलती है एक कि यहाँ पे जो आपको पूछा जा रहा है टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स, तो आपको पूछना चाहिए था यहाँ पे coefficient of the term coefficient of x, कहने का मतलब coefficient of independent of x term, कहने का मतलब ऐसा आपका उस टर्म का आप कोफिशिएंट बताइए जो कि क्या हो एक्स से इंडिपेंडेंट हो, ठीक है, term coefficient of independent term of x, ठीक है। तो यहाँ पे कोफिशिएंट पूछना चाह रहा था, ठीक है, कोफिशिएंट पूछना चाह रहा था, ऐसा टर्म का आप कोफिशिएंट बताइए। एक सेकंड बच्चे रुक जाइए थोड़ी देर हम, ठीक है बच्चे, ठीक है। तो क्या है यहाँ पे क्या पूछा जा रहा था, पूछा जा रहा था coefficient of term independent of x, तो सही है क्वेश्चंस क्या है, क्वेश्चंस में ही गलती था, हम चेक कर रहे थे। चलिए क्वेश्चंस में गलती था तो क्वेश्चंस में क्या करेंगे, कोफिशिएंट पूछ लेंगे, ठीक है। चलिए कोफिशिएंट निकाल लेते हैं, तो कोफिशिएंट कैसे निकालेंगे, आर का वैल्यू सिक्स है, इसमें डाल देंगे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा नाइन सी सिक्स ये हो जाएगा ना, ये टी आपका क्या हो जाएगा six plus one seventh T seven nine C six, और ये क्या हो जाएगा आपका three upon two, three upon two to the power nine minus R, तो नाइन माइनस सिक्स कितना होगा, नाइन माइनस सिक्स थ्री होगा, minus one upon three to the power क्या हो जाएगा, ये आर हो जाएगा ऊपर तो सिक्स हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा आपका सिक्स हो जाएगा, ठीक है। ये नाइन का nine into eight into seven into six factorial upon six factorial into nine में से सिक्स क्या तो थ्री फैक्टोरियल, तो ये थ्री से थ्री कर जाएगा, थ्री टू जा सिक्स है, तो ये थ्री इंटू टू लिख सकते हैं इसको थ्री फैक्टोरियल को, तो ये क्या हो गया थ्री थ्री जा नाइन और टू फोर जा एट, ठीक है। तो ये कितना हो गया आपका फोर थ्री जा फोर थ्री जा ट्वेल्व इंटू सेवन, ओके। और फिर यहाँ पे क्या है हमारा three into three into three, तीन बार थ्री है, नीचे क्या है two into two into two into क्या है ये माइनस पे पावर वन है तो माइनस सॉरी माइनस वन पे पावर सिक्स क्या होगा प्लस वन हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा one upon three into three into three, फिर क्या आएंगे three into three into three, तो तीन से ये तीन कट जाएगा आपका, और कुछ कटेगा क्या, चलिए ये कट जाएगा थ्री सेवन जा थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, और कुछ कटेगा क्या, और कुछ नहीं कटेगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा सेवन इंटू सेवन अपॉन क्या है आपका थ्री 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 जा नाइन इंटू टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, तो सेवन सेवन जा सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन अपॉन क्या है एट एट जा सिक्स टू एट नाइन जा सेवेंटी टू, तो क्या हो गया forty nine upon seventy two, forty nine upon seventy two. तो ये क्या कटेगा क्या, एक सेकंड देख लेते हैं बच्चे, कुछ ऑप्शंस में शायद गलती हो रही है। हाँ तो देखिए बच्चे गलती क्या कर दिया हमने यहाँ पे, देखिए गलती बच्चे हो जाती है कैलकुलेशन में, क्योंकि हम तो कोई कॉपी किताब लेकर बैठते नहीं है, जो क्वेश्चन सामने आता है हम उसको बना के दिखाते हैं, तो गलतियाँ हो जाती है। देखिए यहाँ पे क्या गलतियाँ हो गई हमसे, इसको थोड़ा सुधार लेते हैं, ठीक है। तो इसको सुधार लेते हैं और नीचे वाले को सभी को क्या करते हैं हटा देते हैं। चलिए यहाँ पे क्या है three into four into seven बच जाता है, ठीक है। और यहाँ पे क्या बच जाता है आपका, ये तीन से तीन कट जाता है और ये आपका एक तीन यहाँ से एक तीन से कट जाएगा और ये फोर आपका ये से कट जाएगा, ठीक है। तो ऊपर हो जाएगा सेवन और ये क्या होगा थ्री टू जा एट, कितना होगा थ्री टू जा एट, तो एक second seven upon eight, seven upon eight क्या होगा आंसर। तो देखिए सेवन अपॉन एट, थोड़ा देर रुक जाइए, फिर से लगता है कुछ प्रॉब्लम। हाँ तो चलिए बच्चे देखिए गलती क्या हो गई थी, हमने इसको तो पहले से काट लिया था हमने ना, देखिए जैसे ये एक थ्री था जो हमारा, ये एक थ्री था, दिख रहा होगा आपको, यहाँ पे जो थ्री था थ्री क्या है थ्री इंटू थ्री, तीन थ्री थे, तो ये तीन एक तीन, ये तीन वाले से कट गया था और ये एक तीन इससे कट जाएगा, ठीक है। और यहाँ एक सेवन है तो ये क्या होगा फोर, और ये फोर आपका इस दोनों से कट जाएगा, तो ऊपर हो जाएगा सेवन और नीचे क्या हो जाएगा थ्री थ्री नाइन, नाइन टू जा एटीन, तो क्या होगा सेवन अपॉन एटीन, क्या होगा सेवन अपॉन एटीन आपका क्या होगा आंसर, राइट आंसर होगा, ठीक है। तो टी सेवन्थ का वैल्यू क्या आएगा सेवन अपॉन एटीन। तो हमारा जो टर्म होगा इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स उसका कोफिशिएंट कितना होगा सेवन अपॉन एटीन होगा। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को बनाते हैं। तो बच्चे कैलकुलेशन मिस्टेक को ध्यान देखिएगा हमेशा, कभी आप कीजिएगा तो हमेशा देखिए यहाँ पे हमारे पास जगह नहीं है तो इस कारण छोटा छोटा हम लिख के कर रहे हैं, तो आपके पास वहाँ पे जगह मिलेगा तो आप बड़ा जगह का तो यूज नहीं कीजिएगा, लेकिन आप छोटे छोटे लिखिएगा लेकिन साफ साफ लिखिएगा। कभी भी रफ वर्क को किया जाता है तो हमेशा साफ किया जाता है ताकि क्या हो आपको खुद से उसमें कन्फ्यूजन क्रिएट ना हो जाए। तो रफ वर्क आप खुद कर रहे हैं उसी में कन्फ्यूज हो जाइएगा तो क्या होगा आपको समय बर्बाद होगा।
यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आपका the term independent of x in इतना, फिर से वही है, तो आप इसको पॉज कीजिए और बनाने की कोशिश कीजिए, ठीक है। चलिए सभी लोगों ने ट्राई किया होगा, तो इसे हम आपको बना के दिखाते हैं। तो हम आर प्लस वन एथ को क्या कर, क्या करेंगे बच्चे, आपका इंडिपेंडेंट टर्म मानेंगे। तो यहाँ पे आपका टर्म ही पूछ रहा है कि आखिर वो टर्म क्या होगा, ठीक है, तो वो टर्म क्या होगा। तो चलिए मान लेते हैं टी आर प्लस वन, तो टी आर प्लस वन हमारा क्या होगा, इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स होगा, तो होगा ये नाइन सी आर हो जाएगा और आपका एक्स स्क्वायर पे पावर कितना हो जाएगा नाइन माइनस आर और आपका one upon x minus times ये कितना होगा आपका आ, हो जाएगा बच्चे आर हो जाएगा, ठीक है। तो नाइन सी आर एक्स पे पावर नाइन टू जाए एटीन माइनस टू आर और ये क्या होगा आपका x to the power minus r, sorry क्या हो गया x to the power minus r, x to the power minus r, ठीक है। तो एक्स की पावर टोटल पावर कितना हो गया, एक्स पे हमारा टोटल पावर हो गया eighteen minus two r minus r, ठीक है। तो eighteen minus two r minus r equal to zero के बराबर कर देंगे, ठीक है। Eighteen minus two r minus r को हम क्या करेंगे, जीरो के बराबर कर देंगे। देखिए कुछ गलती तो कहीं नहीं हो रही है, एक माइनस है यहाँ पे, तो हम इसको minus one to the power r लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये छूट गया था, <coughs> सॉरी। चलिए यहाँ क्या है, तो एटीन इक्वल टू क्या आ गया थ्री आर, तो आर इक्वल टू क्या आ गया थ्री सिक्स एटीन, तो आर हमारा क्या होगा, आर का वैल्यू सिक्स हो गया, तो ये क्या हो गया आपका टी सिक्स प्लस वन यानी टी सेवेंथ, यानी सेवेंथवा टर्म क्या होगा हमारा इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स होगा। तो यहाँ पे भी आपको टर्म ना करके क्या कोफिशिएंट पूछा जा रहा है, कोफिशिएंट, ठीक है, कोफिशिएंट पूछा जा रहा है। तो चलिए यहाँ पे क्या करने हैं, इस सभी को मिटाते हैं हम, चाहे चलिए पीछे बना देते हैं। कोफिशिएंट कैसे निकालेंगे, आर के जगह पे यहाँ पे सिक्स कर पुट कर देंगे, ठीक है। ये क्या हो गया आपका टी सेवन इक्वल टू क्या हो गया बच्चे आपका, मार्कर थोड़ा चेंज कर लेते हैं, टी सेवन के वैल्यू यहाँ पे क्या है nine C six, nine C six into क्या आपका x to the power, x to the power, ये तो आपका खत्म ही हो गया, तो बच क्या गया माइनस वन पे पावर are, तो माइनस वन पे पावर are, तो आर के जगह पे सिक्स डाल देंगे, तो क्या हो गया ये तो प्लस आ गया, तो नाइन इंटू क्या हो गया नाइन इंटू, पीछे वाले क्वेश्चन पे हमने बताया था nine into eight into seven into six factorial upon six factorial into क्या है थ्री फैक्टोरियल, तो थ्री इंटू टू लिख सकते हैं थ्री फैक्टोरियल को, ये सिक्स फैक्टोरियल से सिक्स फैक्टोरियल कट गया, थ्री थ्री जा नाइन और ये क्या होगा आपका टू फोर जा एट, तो कितना होगा थ्री इंटू सेवन इंटू क्या होगा three into four into seven, तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व इंटू सेवन, तो ट्वेल्व सेवन जा कितना होता है एटी फोर, क्या होगा ट्वेल्व सेवन जा एटी फोर, यानी option number four is the right answer. तो यहाँ पे क्या हो रहा है बच्चे, दो क्वेश्चन यहाँ पे हमने आपको सिखाया, एक ही क्वेश्चन से दो क्वेश्चन को सिखाया कैसे। कभी कभी आपको क्या होता है क्वेश्चंस में सिंपल टर्म पूछेगा तो टर्म आपका क्या होगा, टर्म आपका जब आर का वैल्यू सिक्स आएगा तो सिक्स नहीं टिक मार दीजिएगा, आपको आपने आर प्लस वन टर्म माना है तो सिक्स में एक जोड़ दीजिएगा, तो सेवन्थ टर्म हमारा क्या होगा इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स होगा। और उसी क्वेश्चन में अगर ये भी पूछ दिया जाए तो आखिर वो बताइए कि हमारा इंडिपेंडेंट टर्म ऑफ एक्स वाला उसका कोफिशिएंट क्या होगा, तो कोफिशिएंट कहने का मतलब इसके पीछे वाला वैल्यू, ये एक्स वाला वैल्यू जब खत्म हो जाएगा, ये एक्स वाला वैल्यू जब आपका खत्म हो जाएगा तो पीछे वाला वैल्यू यही सब बच जाएगा ना, तो इसका वैल्यू पूछेगा तो इसका वैल्यू भी कैसे निकालेगा वो भी हमने सिखा दिया आपको, आर के जगह पुट कर दीजिए आंसर आपका आ जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
The coefficient of x to the power three in two x minus three upon x square पे पावर नाइन, ठीक है, इसका x to the power three का कोफिशिएंट निकालना है। तो बस हम T R plus one term मानेंगे और क्या करेंगे, देखिएगा कैसे करेंगे। वहाँ पे coefficient of independent of x पूछा जा रहा था, तो इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स यानी x to the power zero, तो हमने क्या करते थे कि एक्स पे पावर को जीरो के बराबर कर देते थे, और यहाँ एक्स पावर थ्री पूछा जा रहा है तो एक्स के सभी पावर को हम किसके थ्री के बराबर कर देंगे, बस वही करेंगे। तो ये क्या आपका two x to the power, पहले एन सी लिख देते हैं नाइन सी आर, और ये हो गया two x to the power क्या हो गया बच्चे आपका नाइन माइनस आर और minus three upon x square पे पावर क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा बच्चे आर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से नाइन सी आर लिखेंगे और two to the power nine minus r बाहर आ जाएगा और एक्स टू द पावर क्या हो जाएगा नाइन माइनस आर और माइनस थ्री अपॉन थ्री क्या हो गया माइनस थ्री पे पावर आर बाहर आ गया, और ये हो गया आपका एक्स स्क्वायर पे power minus two into r, ठीक है, x to power minus two into r. तो एक्स का कोफिशिएंट क्या हो गया nine C r two to the power nine minus r और minus three to the power r, और ये क्या हो गया आपका x to the power nine minus r minus two r. तो इसको किसके बराबर कर देंगे, थ्री के बराबर कर देंगे। यही तो था, पहले वाले में था कि इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स था, यहाँ कहा जा रहा था एक्स का क्यूब है यानी थ्री पावर होना चाहिए एक्स के, तो nine minus three r equal to three, तो थ्री आर इक्वल टू क्या हो गया नाइन में से थ्री गया तो सिक्स हो गया, तो आर का वैल्यू टू हो गया। तो आर का वैल्यू जब हमें टू मिला तो बस यहाँ पे पुट कर देंगे, क्योंकि क्यों पुट करेंगे टी आर प्लस वन के जगह पे टी क्या पुट कर देंगे टू प्लस वन यानी थ्री। जो हमारा टर्म होगा वो टर्म कितना होगा, टर्म होगा थर्ड टर्म, थर्ड टर्म जो होगा वो हमारा क्या होगा उसका power x to the power three होगा। थर्ड टर्म जैसे ही हमें मिलेगा उसमें हमें x to the power three वाला वैल्यू मिलेगा और उसका कोफिशिएंट क्या होगा, तो यही उसका कोफिशिएंट होगा। तो बस इसको बना लेते हैं, कोफिशिएंट नाइन सी कितना है टू है, नाइन सी क्या है टू है, और two to the power nine minus two, nine minus two कितना होता है सेवन होता है, ठीक है, और minus three to the power two है, ठीक है, तो two to the power seven और minus three to the power two. तो चलिए इसको पहले क्या करते हैं सॉल्व कर लेते हैं। तो नाइन सी टू को कैसे करेंगे, nine into eight into seven. चलिए पहले क्या करते हैं नाइन फैक्टोरियल लिख लेते हैं, टी कितना two plus one three term, T three equal to x to the power nine factorial upon nine में से टू गया तो seven factorial into two factorial, okay. फिर क्या करेंगे इंटू लिखेंगे, इंटू लिखेंगे और two to the power seven, two to the power seven into लिखेंगे और क्या क्या लिखेंगे माइनस थ्री, माइनस थ्री का स्क्वायर, तो ये क्या होगा प्लस थ्री का स्क्वायर हो जाएगा, तो प्लस थ्री का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो हम नाइन को लिख सकते हैं, मार्कर चेंज कर लेते हैं, नाइन को लिख सकते हैं nine into eight into seven factorial upon seven factorial into two factorial, seven factorial से सेवन फैक्टोरियल कट जाएगा और ये कितना टू फोर जाए कट जाएगा, ठीक है। ये क्या होगा two to the power seven into three का स्क्वायर, ये हो गया आपका नाइन, नाइन को क्या लिख सकते हैं हम थ्री का स्क्वायर लिख सकते हैं, फोर को टू का स्क्वायर लिख सकते हैं, ठीक है, और ये क्या है टू का पावर सेवन इंटू थ्री का स्क्वायर, तो ये हो गया आपका टू टू द पावर, ये कितना है स्क्वायर है तो सात आठ नौ, टू टू द पावर नाइन और थ्री पे पावर फोर, तो क्या कितना आंसर होगा two to the power nine three पे पावर फोर।
Two to the power nine, three power four, option number four. तो फोर ऑप्शन क्या है, राइट आंसर है। तो इस तरीके से इन सभी क्वेश्चंस को बनाते हैं बच्चे। जो भी क्वेश्चंस हमने आपको सिखाया है, ये वीडियो लेक्चर थोड़ा सा बड़ा हो गया होगा, लेकिन आपको यहाँ से कंसेप्ट सीखने के लिए जरूर मिला होगा। एक एक क्वेश्चंस को हमने बारीकी से सिखाया है, आपको कंसेप्चुअल क्वेश्चंस को कंसेप्ट वाइज सिखाया है, ताकि क्या आपको बच्चे इस रिलेटेड कंसेप्ट से अगर क्वेश्चंस बने तो आप उसको कैसे बनाएं, किस तरीके से बनाएं, कम समय में बनाएं, इन सभी तरीके को हमने आपको सिखाया है। तो चलिए बच्चे वीडियो को रखते हैं यहीं पर। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching my video. तब तक के लिए बाय बाय।